हाय दोस्तों, कैसे हो आप सभी। आज के वीडियो में मैं बात करने वाला हूं कि अगर आपके पास 40 लाख, 50 लाख या 1 करोड़, बहुत सारे लोग मुझसे सवाल करते हैं कि उनको घर खरीदना है तो क्या एक साथ पूरा पैसा डाल करके घर खरीदा जाए ताकि उनका इंटरेस्ट का सेविंग हो सके, या फिर डाउन पेमेंट कुछ करके 20% 30% और रेस्ट ऑफ the जो अमाउंट है उसको किस तरह से यूटिलाइज करके रिटर्न को बेहतर जनरेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको पूरा एक्सप्लेन करूंगा एक्सेल शीट के ऊपर, जो आपको क्लियर आइडिया देगा कि आपको 50 लाख है या 30 लाख है या 1 करोड़ है, उसको किस तरह से आप यूटिलाइज कर सकते हो और अपना Home loan या कोई भी चीज जल्दी से किस तरह से पे कर सकते हो आसानी तरीके से। इस वीडियो के अंदर मैंने डेप्थ में कवर किया है, तो एक्सेल शीट आपके साथ शेयर किया जाएगा, don't worry. तो आप ये पूरा देखिए और आपको समझ में आ जाएगा कि एक साथ घर खरीद लेना चाहिए पूरा पैसे का या फिर उसका डाउन पेमेंट करके खरीदना चाहिए और किस तरह से आप अपने पैसे को अच्छे तरीके से ग्रो भी कर सकते हो। तो स्क्रीन की तरफ चलते हैं तो आपको थोड़ा सा और क्लियर आइडिया मिलेगा। सो मैं इसको थोड़ा सा स्मॉल कर देता हूँ, इतना काफी है, I think इतना काफी है। ओके let's, लेकिन उससे पहले आगे बढ़ने से पहले अगर आपने पहला वीडियो नहीं देखा है financial planning for common man कि किस तरह से 25 से 30 हजार रुपया कमाने वाला, 40 हजार रुपया कमाने वाला कैसे अपने फाइनेंशियल प्लानिंग कर सकता है सो that कल जाकर के 10 साल 5 साल के बाद उसका वेल्थ कैसे बन सकता है, फाइनेंशियल फ्रीडम किस तरह से अचीव कर सकता है। तो इसके अंदर मैंने काफी डिटेल में एक्सेल बनाया था, वो एक्सेल शीट आपको वहां मिल जाएगा कि किस तरह से आप घर भी इसके अंदर खरीद सकते हो, इन्वेस्टमेंट भी कर सकते हो और आज इन्वेस्टमेंट किया हुआ पैसा कल जाकर कितना होगा, इसके अंदर पूरा का पूरा कवर है, एक एक चीज मैंने एक्सप्लेन किया। वो वीडियो डेफिनेटली देखना, बहुत ज्यादा आपको हेल्प करेगा, क्योंकि बहुत सारे लोग पैसा कमाते तो हैं पर उनको मालूम नहीं कि पैसे को किस तरह से मैनेज करना है सो that कल जाकर के उनका बेहतर हो सके। सो आज के वीडियो में तो हम बात करने वाले हैं कि घर जो खरीद रहे हैं उसको वन गो में खरीदना चाहिए या उसको डाउन पेमेंट करके खरीदना चाहिए। तो आज मैं एक अपना एक फ्रेंड है, मेरा एक फ्रेंड है, उसका मैं एग्जांपल लेने वाला हूँ। अराउंड 32 लाख रुपीस के आसपास का प्लानिंग कर रहा है घर खरीदने का, वो भी वन गो में। तो ये वीडियो इसके लिए बना रहा हूँ ताकि उसको समझ में आए कि वन गो में ये खरीदना चाहिए कि नहीं, राइट। सो यहाँ पे क्वेश्चंस क्या रहते हैं कि should you buy home at one go. The first of all everyone has the question the same, like most of the people ask me the same कि अगर हम Home loan नहीं लेते, if I pay for example कोई प्रॉपर्टी की कीमत है 50 लाख रुपए और मैं 50 लाख रुपए अपफ्रंट पे करता हूं तो मेरा फायदा क्या है। 50 लाख रुपए अपफ्रंट पे करता हूं तो मुझे कम से कम जो इंटरेस्ट सेविंग अराउंड 42 लाख रुपीज का हो जाता है। मतलब 50 लाख रुपए पे 42 लाख का इंटरेस्ट लगने वाला था जो आने वाले 20 साल में लगेगा। 6.9% इंटरेस्ट रेट जो फिलहाल Home loan चल रहा है उसके हिसाब से, और 240 महीने की अगर हम बात करूं तो वो कहता है कम से कम 42 लाख रुपया बच जाएगा। और साथ साथ में उनके दिमाग में यह आता है कि अगर वो प्रॉपर्टी मैं रेंट पे दे दूं, मैंने खरीदा, रेडी पोजीशन घर की बात कर रहा हूँ, खरीद लिया, उसके 3 महीने के बाद उसके ऊपर मैंने रेंट पे चढ़ा दिया, क्योंकि मेरा ऑलरेडी जैसे कि मेरा खुद का पेरेंट का घर है तो मैं वहां रहता हूँ, तो कल जाकर ये खरीदना तो मैं भी यहाँ पे 4-5 साल और रह सकता हूँ, राइट, और वो वहां से रेंटल इनकम मैं जनरेट कर सकता हूँ और साथ साथ में उस प्रॉपर्टी का वैल्यू भी इंक्रीज होता है, राइट। तो दोनों फायदा है, एक तो रेंटल इनकम भी मिलेगा उसको, साथ साथ में प्रॉपर्टी अप्रिसिएशन भी मिलेगा और उसका 42 लाख का बजट सेविंग भी हो जाएगा। लेकिन अब क्वेश्चन सवाल आता है कि मैं 50 लाख रुपए मैं उसकी जगह पे रहूं तो बिल्कुल पे एक साथ ना खरीदूं, क्यों? तो आइए देखते हैं कि अगर मैं डाउन पेमेंट अगर मैं 20% करता हूं 50 लाख का, सो ऑलमोस्ट मतलब 10% मतलब अगर कर रहा हूँ, सॉरी 20% कर रहा हूँ, मतलब 40 लाख रुपए के आसपास में वो कैपिटल अलग से रखना चाहता हूँ। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ कि 40 लाख रुपए जो है मेरा, 40 लाख रुपए और 4 लाख 40 लाख, राइट। तो 40 लाख रुपए मैं क्या करता हूँ, उसको 40 लाख रुपए के ऊपर मैं Home loan उठाता हूँ। बाकी 10 लाख मैंने डाउन पेमेंट कर दिया, बाकी 40 लाख का मैं बैंक से कहूंगा कि मुझे लोन चाहिए क्योंकि मुझे घर खरीदना है, राइट। और जो Home loan होता है वो एक सिक्योर्ड लोन होता है, तो बैंक को भी थोड़ा सा आसानी हो जाता है। तो यहाँ पे क्या 6.9% इंटरेस्ट रेट के हिसाब से जो रेट है 12 मंथ का है, तो पर मंथ अराउंड 0.57% का इंटरेस्ट रेट लगने वाला है। 20 साल के लिए Home loan ले रहा है फॉर एग्जाम्पल मेरा फ्रेंड, और टोटल मंथ 240 महीने के आसपास जाएगा। तो उसका ईएमआई कितना लगेगा? हर महीने का ईएमआई उसको अराउंड 30,772 रुपीज के आसपास पे करना पड़ेगा 40 लाख का अगर लोन लेता है तो, और इंटरेस्ट Home loan के लिए, राइट। उसको टोटल अमाउंट ये पे करने वाला टोटल अगर हम देखें 20 साल के अंदर में अराउंड 73,85,354 रुपीज के आसपास, इसमें इंटरेस्ट अमाउंट है 33 लाख के आसपास, अगर 33,85,000। सो यहाँ पे 10 लाख उसने डाउन पेमेंट कर दिया, 40 लाख के ऊपर Home loan लिया 6.9% इंटरेस्ट रेट पे, और अराउंड 73 लाख रुपीस 85,000 के आसपास टोटल पे करने वाला है 20 साल में। अब ये घर उसने लिया है और उसमें रहने वाला फिलहाल नहीं है, जो मेरा फ्रेंड है, या फिर मैं नॉर्मल एग्जांपल कंसिडर करूँ कि अपने फैमिली के घर में ही रहने वाला, पेरेंट के घर में रहने वाला है। सो फॉर एग्जाम्पल जो घर वो 50 लाख का खरीद रहा है उसका भाड़ा उसको 15,000 मिलेगा। जस्ट एग्जाम्पल 5 साल के लिए भाड़ा जो भी आप रख सकते हो आपके ऊपर है, तो 15,000 रुपए का <clears throat> भाड़ा मिल रहा है, ठीक है। और उसको कितना ईएमआई पे करना है, 30,772 रुपए। तो 30,000 में से तो 15,000 उसको भाड़ा ही आ जाएगा उस घर का, राइट। तो अराउंड इसको एक्चुअल ईएमआई जो पे करना पड़ेगा 15,772 रुपए के आसपास, राइट, 15,772 रुपीज के आसपास। तो नेट अमाउंट जो ये पे करेगा पूरे 20 साल में, अगर 20 साल तक उस घर को सिर्फ रेंट पे चढ़ा करके रखे, या बहुत सारे के बाद 2-2 3-3 घर होता है, तो 37 लाख रुपए 85,000 के आसपास पे करेगा रेंटल इनकम को, और साथ साथ में जो ईएमआई थोड़ा मिला करके, राइट। तो ऑलमोस्ट 36 लाख रुपए के आसपास सेविंग कर रहा है। लेकिन मैं यहाँ मानता हूँ कि ज्यादा हम 3-4 साल के लिए घर रेंट पे दे सकते हैं, बाद में हम अपना खुद का फैमिली प्लानिंग करते हैं तो खुद के लिए घर चाहिए रहता है, राइट। तो उसके हिसाब से मैं देख रहा हूँ जहाँ पे 2 या 3 मेंबर होते हैं घर के अंदर, फैमिली में बच्चे होते हैं, या एक बच्चा रहेगा तो बात अलग है, फैमिली पेरेंट के घर में ही रह सकते हैं, राइट। सो यहाँ पे मैं सिर्फ प्लानिंग कर रहा हूँ कि चलो Home loan लिया इसने 15,000 का, इसको रेंटल भी मिल रहा है, साथ साथ में क्या उसका जो पैसा है वो भी ग्रो हो रहा है, क्योंकि जो प्रॉपर्टी रेट है रियल एस्टेट का वो भी ग्रो होगा इसके लिए।
Now coming back to अगर वो 40 लाख रुपए आप क्या करना चाहिए उस 40 लाख रुपए को, यहाँ पे मैंने दिया है investment amount X to be invested into index fund ETF या फिर एक्टिवली मैनेज या कोई पोर्टफोलियो मैनेज करता है उसके पास आप पैसा दे सकते हो। सो इन्वेस्टमेंट अमाउंट 40 लाख रुपए के आसपास का है। रिटर्न मैंने 12% कंसिडर किया जो कि बहुत ही कम होता है। इंडेक्स आपको आराम से 12% रिटर्न तो दे ही देगा, उससे कम नहीं अगर मार्केट स्टेबल होता है तो। निफ्टी आज 16,400 जो भी चल रहा है 16,000 के आसपास, कल जाकर के 25-26 हजार के आसपास पहुंचेगा, 5-6 साल में आराम से पहुंचेगा, राइट। तो ETF fund में आप पैसा डाल सकते हो, इंडेक्स फंड में डाल सकते हो, जहां पे 12% रिटर्न तो आराम से आपको मिल जाएगा, राइट। सो अगर यहाँ पे अगर 12% आपको साल का रिटर्न मिल रहा है 12 मंथ के अंदर में, तो एक महीने में आपको 1 टक्का 1% रिटर्न मिला। जस्ट हम कंसिडर करते हैं जस्ट फॉर अंडरस्टैंडिंग कि आप कब तक ब्रेक इवन अचीव कर पाओगे जो आप ये घर खरीद रहे हो वो 40 लाख रुपए यहाँ से लेकर के, राइट। तो 20 साल का आप टेन्योर है और 20 साल में टोटल 240 महीने होते हैं। तो रिटर्न अगर 1% के हिसाब से देखूँ 40 लाख रुपए में, तो मैं कम से कम 44,000 रुपया महीना मुझे रिटर्न आता है। Just for understanding, sake of understanding 44,000 rupees मैं रिटर्न से जनरेट कर लेता हूँ। और 167 मंथ में जो मैंने लोन लिया था, मुझे 240 महीने में पे करना था ये पैसा, मैं उसको 167 मंथ में ही पे कर पाऊंगा, क्योंकि मैं 44,000 रुपए यहाँ से रिटर्न भी तो जनरेट कर रहा हूँ। वो पैसा अगर मैं उसमें डालना चालू कर दूं तो 167 मंथ में ही अपना Home loan पे कर दूं, मतलब पूरे 14 साल के अंदर में मैं लोन अपना रीपे कर दूंगा जो मैं 20 साल में रीपे करने वाला था, राइट। उसके बाद सेकंड कंडीशन यहाँ पे दिया है कि ये एक नॉर्मल है कि 44,000 ऐसा नहीं होता कि आपने 40 लाख रुपए डाला और 1% तो आपको एक महीने में रिटर्न मिलेगा। मार्केट काफी वोलेटाइल होता है, तो उसके हिसाब से जस्ट फॉर अंडरस्टैंडिंग कि अगर मैंने इन्वेस्टमेंट किया रहता तो उसके हिसाब से ब्रेक इवन करने के लिए 167 मंथ लगता। लेकिन वहीं पे अगर मैंने इसको इन्वेस्टमेंट किया, फॉर एग्जाम्पल 20 ईयर्स के लिए मैंने 40 लाख रुपए इंडेक्स फंड में डाल दिया, जस्ट फॉर अंडरस्टैंडिंग, अब उसके अंदर में आपको बोनस भी मिलेगा, डिविडेंड भी मिलेगा, स्टॉक स्प्लिट होगा, उसका एप्रिसिएशन होगा, इतना सारा अलग से रिटर्न आपको मिल जाएगा। कम से कम 40 लाख रुपए, कम से कम 20 साल के अंदर 15 से 20 लाख, 15 लाख रुपए तो आपको ऐसे ही मिल जाएगा, bonus, split, share, bounce back, जो भी चीज है, राइट, वो अलग से आपको मिल जाएगा। सो वैल्यू आफ्टर 20 ईयर्स, तो यहाँ पे वैल्यू आफ्टर 20 ईयर्स यहाँ पे मैंने कैलकुलेट करके रखा है फॉर्मूला, don't worry. सो यहाँ पे अगर मैं 40 लाख रुपए इंडेक्स फंड में डालता हूँ 20 साल के लिए for a 12% return per annum के हिसाब से ऑन एन एवरेज, तो मैं कम से कम 40 लाख रुपए मेरा 1 करोड़ 55 लाख 1,55,83,903 रुपीज के आसपास पहुंच जाएगा, राइट, जो कि बहुत ज्यादा है। जो आपका Home loan कितना चल रहा है, 73 लाख रुपीज आपको पे करना 20 साल में, और आप यहाँ पे 20 साल के अंदर में 1 करोड़ 55 लाख आपने ले लिया, मतलब आधा पैसा तुरंत झटके में <clears throat> आप पे कर सकते हो जो 167 मंथ के अंदर में या 13 साल के अंदर, 13-14 साल के अंदर में।
अब जो 1 करोड़ 55 लाख आपको मिला है वो आपके डायरेक्टली आपके हाथ में नहीं आएगा, उसके ऊपर लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन जो है टैक्स भी लगता है। तो 15% का हम टैक्स पकड़ते हैं, 0.15%, तो आपका जो डिडक्ट होगा अमाउंट 23,37,000 के आसपास आपका अमाउंट डिडक्ट होगा और आपके हाथ में अराउंड 1,32,46,318 रुपीज आराम से आ जाएगा। आप सोचिए 1,32,46,000 रुपए आपके हाथ में भी आ रहा है, साथ साथ में आपने घर भी खरीद लिया, उसमें से ही ईएमआई पे करके आप चाहो तो एप्रिसिएशन, क्योंकि आने वाले 160 महीने के बाद आप वहां से इतना ज्यादा जनरेट कर लोगे कि अपना जो ईएमआई चुटकी में पे कर दोगे, राइट, वो भी हो गया। साथ साथ में रेंटल इनकम भी आपने जनरेट कर लिया और साथ साथ में जो रियल एस्टेट प्रॉपर्टी का दाम इंक्रीज हो रहा है उसका ही बेनिफिट हो रहा है। मतलब मेरा स्टॉक मार्केट से भी पैसा बन रहा है या इंडेक्स फंड से पैसा बन रहा है, रियल एस्टेट से भी मेरा पैसा ग्रो हो रहा है और मैंने लॉन्ग टर्म के लिए एक एसेट क्रिएट कर लिया जो हमेशा एक यील्ड जनरेट करके देता रहेगा, राइट, और प्रॉपर्टी भी बाद में आपका हो जाएगा, राइट। ये एक सिंपल सा एग्जाम्पल था। अब मैं ये 40 लाख रुपया फॉर एग्जाम्पल मैनेज करने के लिए दे देता हूँ किसी को कि भाई कि मुझे निफ्टी में तो आराम से 12% मिलेगा, किसी एनालिस्ट की किसी की जरूरत नहीं पोर्टफोलियो मैनेजर की, लेकिन मैं चाहता हूँ कोई मेरा फंड एक्टिवली मैनेज करे, कोई पोर्टफोलियो मैनेजर या जो भी एडवाइस करे, अच्छे से सजेस्ट करे, राइट। तो उसके हिसाब से 40 लाख रुपए डालेगा तो कम से कम 16% एकदम मिनिमम वो फंड मैनेजर कम से कम 16% रिटर्न तो जनरेट करके देगा ईयरली, राइट। 12 महीने मतलब यहाँ पे आपको जो पहले 1% मिल रहा था नॉर्मल इसमें मंथली, अब यहाँ पे 1.3% आपको मंथली मिलेगा। तो आप मतलब महीने में 55,000 रुपया कमा सकते हो अगर वो पोर्टफोलियो मैनेज कर रहा है आपका 40 लाख रुपए के ऊपर। जो आप 167 मंथ में ब्रेक इवन अचीव होने वाला था, जो ये आप लोन पे करने वाले थे 40 लाख का, वो सिर्फ 132 मंथ में या कहूँ सिर्फ 11 साल के अंदर आप पे कर दोगे। तो जस्ट आपने देखा सिर्फ परसेंटेज 4% इंक्रीज करने से आपका ऑलमोस्ट कहूँ तो 3 साल का पीरियड नीचे चले गया। तो एक एक परसेंट मैटर करता है कंपाउंडिंग के अंदर में, राइट। और यहाँ पे वैल्यू आफ्टर 20 इयर्स अगर 16%, जो वॉरेन बफेट है कंसिस्टेंटली कहूँ कंपाउंडर है, ऑलमोस्ट लास्ट 20 इयर्स में उन्होंने 15% रिटर्न उनका ईयरली जनरेट किया, जिससे उनका वेल्थ क्रिएट हुआ है, राइट। तो यहाँ पे 16% थोड़ा हायर साइड है, 15% भी आप पकड़ के चल सकते हो। तो total value after 20 years around 2,37,44,108 rupees के आसपास पहुंच जाएगा। 0.15 या कहूँ 15% उस पर टैक्स लगेगा कैपिटल पे, तो अराउंड 35 लाख रुपीस के आसपास आपका डिडक्शन होता है और आपके हाथ में फिर भी 2 करोड़ रुपए 18 लाख 2 crore 18 lakh 2491 rupees आपके हाथ में आता है, राइट। तो यहाँ पे किस तरह से आपने कैपिटल एप्रिसिएशन भी किया, तो यहाँ पे एग्जांपल ले लेता हूँ मेरे फ्रेंड का। फॉर एग्जांपल वो 32 लाख रुपीस का फ्लैट परचेस करने वाला है, उसके पास अभी फिलहाल पैसा है। सो 32 लाख में फॉर एग्जांपल 10% वो डाउन पेमेंट कर देता है वो फ्लैट लेकर के। सो ऑलमोस्ट कहूँ तो 3,20,000, let's consider rough figure 3 lakh rupees के आसपास। तो हम पकड़ते हैं इसको 27 लाख के आसपास का लोन चाहिए, राइट। 27 लाख का ये लोन ले लेगा तो इसका फायदा कितना होता है देखते हैं। 27 लाख का Right, same interest rate. तो इसको ईएमआई कितना भरना है, 20,000 रुपये महीना भरना है, मतलब टोटल अमाउंट ये 20 साल के बाद अराउंड 49 लाख रुपीस के आसपास इसको पे करना पड़ेगा, प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट। इंटरेस्ट कितना पे कर रहा है, 22 लाख रुपए एक्स्ट्रा डाल रहा है, राइट, मतलब पूरे 20 साल में। और फॉर एग्जाम्पल उस घर से उसको रेंटल इनकम, जिस प्रॉपर्टी का दाम कम है तो 10,000 कर लेते हैं, राइट, 10,000 वो रेंटल इनकम कमाएगा क्योंकि उसका ऑलरेडी एक घर भी है, राइट, और वो रेंटल वो वहां पे यूज कर सकता है या इसका ईएमआई पे करने में यूज कर सकता है। तो इसको महीने का ईएमआई एक्चुअली 10,000 के आसपास जाएगा, उससे ज्यादा नहीं जाएगा, 10,771 रुपए, राइट। नेट अमाउंट ये पे करेगा कितना, जो 49 लाख रुपीस पे कर रहा था, अगर 20 साल तक अगर अपने घर में ही रह करके वहां पे, ऐसा नहीं होने वाला है, जस्ट फॉर अंडरस्टैंडिंग, राइट। तो यहाँ पे हम ये इग्नोर करते हैं। सो इसने 27 लाख रुपीस फॉर एग्जाम्पल 12% के रिटर्न पे इंडेक्स के अंदर डाल दिया फॉर 20 ईयर्स के लिए, तो उसका वैल्यू अराउंड 1,05,19,135 रुपीज के आसपास पहुंच जाता है, right? Just 27 lakh rupees for 12% per annum for next 20 years, he is making around 1,05,19,135 rupees. So he is almost beating his like जो इनका whatever is का जो डाउन पेमेंट किया था या जो भी 27 लाख का जो लोन लिया है वो आराम से 13 से 14 साल के अंदर में आराम से पे कर देगा, राइट। सो ओवरऑल इसने 89 लाख रुपीस इसके पास हाथ में आ जाता है। 89 लाख में से 40 लाख रुपए भी हटा दो, आपने लोन पेमेंट तुरंत कर दिया। फॉर एग्जाम्पल आपका जो ब्रेक इवन है 167 मंथ के आसपास आ रहा है, 13 मंथ के। यहाँ पे अगर परसेंटेज इंक्रीज करो, फॉर एग्जाम्पल इंडेक्स ने कभी 14% रिटर्न दे दिया, जस्ट फॉर अंडरस्टैंडिंग 14% रिटर्न दे दिया, तो क्या होगा, इसका ब्रेक इवन पॉइंट सिर्फ 148, मतलब 12 साल के आसपास पहुंच जाएगा। 148 मंथ में ही वो ईएमआई सब पे कर पाएगा और पैसा भी ज्यादा बना पाएगा, राइट, रिटर्न भी आप ज्यादा हो रहा है, राइट। तो यहाँ पे हम 0.12 लेते हैं, एकदम लोअर, राइट। सो अगर वही अब मैं इसका क्लोज फ्रेंड हूँ तो डेफिनेटली वो मुझसे पूछेगा तो मैं उससे बात करूंगा, स्टॉक्स के बारे में बात करेंगे, मार्केट के। So I will definitely guide him and support him. So on an average I make around 16 to 18% return, just for understanding. 16 to 18% return मैं उसको जनरेट करके देता हूँ, राइट, उससे ज्यादा ही जनरेट करके देता हूँ मैं, अराउंड 30% 20% के आसपास चले ही जाता है, राइट। सो यहाँ पे रिटर्न पर मंथ की बात करें तो अराउंड 37,000 के आसपास, ईएमआई 10,000 के आसपास, almost is making a good money, right. So आने वाले 20 साल के बाद अगर जो भी आइडिया और सपोर्ट मैं प्रोवाइड करता हूँ अपने क्लोज फ्रेंड को, तो 1,36,23,182 रुपीज के आसपास ये बना लेगा, राइट। तो ये एक्सेल शीट आपके साथ शेयर किया जाएगा। तो अब आ जाते हैं हम अपने स्क्रीन पे, राइट। सो मैंने यहाँ पे आपको एक्सप्लेन किया कि कैसे आपको वन गो में घर नहीं खरीदना चाहिए और डाउन पेमेंट करके रेस्ट ऑफ the money आपको म्यूचुअल फंड में भी आप डाल दो लमसम तो भी चल जाएगा, अच्छे म्यूचुअल फंड को आइडेंटिफाई करके, या फिर इंडेक्स फंड में आप डाल दो, जो आज निफ्टी 16,000 16,600 जो भी चल रहा है, आने वाले 20 साल के बाद यही निफ्टी मेरे ख्याल से मोर देन 1 लाख रुपीस के, मोर देन 1 लाख के ऊपर होगा निफ्टी, राइट। तो पैसा ऑटोमेटिकली आपका ग्रो हो चुका रहेगा, राइट। तो पैसा आपका बन जाएगा, साथ साथ में आपका घर भी आपका हो जाएगा, रेंट भी आप जनरेट कर पाओगे, साथ साथ में आपका रियल एस्टेट प्रॉपर्टी से आपका पैसा भी बन गया और सारा का सारा, और आपका पैसा ब्लॉकेज नहीं हुआ। वन गो में खरीदने से प्रॉब्लम ये है कि आपके हाथ से पूरा पैसा चले गया, वो 50 लाख रुपए या 32 लाख रुपए, और उसके बाद आप क्या कर रहे हो, कुछ नहीं कर रहे हो, बैठ करके घर खरीदे, उसके अंदर में रेंटल इनकम आप जनरेट कर रहे हो। सो उस पैसे को आप किस तरह से ऑप्टिमाइज कर सकते हो वो चीज आपको फोकस करना है। अगर आपका एज अराउंड 35 के आसपास है, मे बी आप 1 लाख रुपीज मंथ या उससे ज्यादा आप अर्न करते रहेंगे, तो this is how you should go about buying. जो भी आपका प्रॉपर्टी दाम है या 50 लाख की है या 1 करोड़ का प्रॉपर्टी है, तो डाउन पेमेंट करके आपने कुछ भी अभी 30 लाख रुपीज भी अगर आपने सेविंग किया रहेगा, सो इस तरह से आप अपने पैसे को स्टॉक में, इंडेक्स फंड में, सबसे अच्छा स्टॉक में पोर्टफोलियो भी छोड़ो, किसी को मैनेज करने मत दो, इंडेक्स फंड में डाल करके छोड़ सकते हो। निफ्टी मार्केट कभी जीरो नहीं होगा, मार्केट में हमेशा वोलेटिलिटी अप्स एंड डाउन रहेगा, नॉइज रहेगा, बट ओवर the period पैसा ऑटोमेटिकली क्रिएट होगा जो पेशेंस बना करके रखेंगे। निफ्टी 50 के स्टॉक्स में डाल दो, इंडेक्स फंड में डाल दो, 95% के आसपास रेप्लिका बनाते हैं उसको ETF, तो वहां भी पैसा डालेंगे तो ऑटोमेटिकली 12% रिटर्न आपको मिल रहा है। सो ऑटोमेटिकली आपका वेल्थ तो क्रिएट हो रहा है। So this is how you should beat inflation, beat your जो भी ब्लॉकेज पैसा आप करने वाले थे, इस तरह से ब्लॉक आपको नहीं करना है। So even I will prefer the same way once I get a lot of, जब मेरे पास कैपिटल हो जाएगा तो मैं भी यही तरीका यूज करूंगा, 20% डाउन पेमेंट फॉर जो भी फ्लैट परचेस करूंगा, तो बाकी का 80 जो भी अगर पैसा रहता है इनकेस, तो वो मैं मोबिलाइज करूंगा इंडेक्स फंड के अंदर में नॉर्मली, सो that उससे मैं रिटर्न जनरेट करके ऑटोमेटिकली बिना टेंशन के पैसा इन्वेस्ट कर सकूं। और साथ साथ में आप चाहो तो 80C का यूज कर सकते हैं, जहां पे ज्वाइंट मेंबर आप और आपकी वाइफ मिल करके, मतलब 2 लाख रुपए का आपको बेनिफिट मिल जाता है उसमें स्कीम के अंदर में। साथ साथ में आप चाहो उसके अंदर में तो आप एक इंश्योरेंस भी प्लानिंग कर सकते हो, एक इंश्योरेंस ले सकते हो in case of demise of any जो सोल अर्निंग मेंबर है या हस्बैंड या वाइफ जो भी सोल अर्निंग मेंबर है उस फैमिली के अंदर में, इन केस ऑफ डेथ हो जाता है, कुछ होता है, तो वो डायरेक्टली आपको प्रोटेक्ट करेगा, जो भी आप EMI नहीं पे कर पा रहे थे तो वहां से वो रिकवर हो जाएगा। तो इस हिसाब से आपको फाइनेंशियल प्लानिंग करना चाहिए, और या आपको घर वन गो में बिल्कुल नहीं खरीदना चाहिए। ये मेरा ऑब्जेक्टिव है। अगर आप जिनके पास पैसा बहुत सारा है बात अलग है, 50 लाख का घर खरीदे लेकिन फिर भी 10 करोड़ बच रहा है, तो that is how they can up to them, right. तो thank you so much. अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। Thank you so much.